विद्वन सक विशानु शक्ति कोरोना पर डाक्टर रिना की कलम से जन्मे शब्दों ने कवीता का रूप लिया है वरतमान समय में हमारा पूरा विश्व ही कोरोना की चपेट में है जिसके लिए प्रधान मंत्री ने लॉगडाउन का रास्ता सुझाया इस लॉगडाउन की अवदी में नागदा की बेटी डाक्टर रिना रवी मालपनी ने रचनात्मक की दिशा में कुछ नवीन प्रयास किये हैं डाक्टर रिना ने रचायन शास्तर में MSC, M.Phil एम पेजडी की है इसके अतिरिक्त उन्होंने B.A. और M.B.A. की शिक्षा भी प्राप्त की है डाक्टर रिना ने उच्जेन Engineering College School of Studies in Chemistry and Biome Chemistry उच्जेन अलपलाइन Engineering College उच्जेन वीजन पबलिक स्कूल नागदा, शेश्यक कॉलेज नागदा, शाश्की कला एम विज्यान मा विध्यले रतलाम, जबलपूर Engineering College और केंदरी विध्यले जबलपूर में शिक्षिका के रूप में अपनी सेवाएं दी है, इसके अतिरिक्त डाक्टर रिना ने कई सांस्कृतिक गती विदियों जैसे मंच संचालन, नाटि मंचन, समाचार वाचन, निर्त्य, संगीत, भाषन, वाद विवात, इत्यादी में अपनी सेवागीता दी और अनेक प्रुसकार भी प्राप्त क पर इसके बावजुद इस लॉक्डाउन ओधी में समय का सदुप्यों करते हुए कावे लिखन शुरू किया, इस क्रिटिकल प्रियड में जब जन मानस फेर फेक्टर से ग्रजत है, तो उन्होंने अपने कावे के माध्यम से सकारतमक, रचनातमक और आशावान रेते हुए जन मानस को प्रेरित किया है। प्रश्ट सेवाएं समाज को दे रहे हैं। यह सभी इन विशम परिस्तितियों में अपनी जान की परवान करते हुए निरंतर देश के प्रती अपनी निर्नायक भूमी का निभा रहे हैं। मैं इन सभी का रदय से आभार व्यक्त करती हूँ। आज जब देश कोरोना की वज़े से क्रिटिकल पीरियड में हैं तब हम सभी को स्वच्छता के नियमों जैसे अवोइड हैंड शेकिंग, रेगुलर सैनिटाइज यॉरसल्फ, शोशल डिस्टेंसिंग, अवोइड टचिंग आईज अन नूस, एंड फ्रिक्वेंटली इन सभी नियमों को सजक्ता से पालन करना चाहिए, इस लोगडाउन की अवधी में हमें अपनी रशनात्मक्ता को बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए, मैंने भी इस दिशा में कविता लेखन का कारे शुरू किया, बैसिकली मैं साइन्स प्रेग्राउंट की हूँ, मैंने औ लोगडाउन पीरियड में कुछ रशनात्मक कारे करें। कोरोना की सारी इस्थितियों के अवलोकन के बाद जो मैंने स्वरचित कविता लिखी है, उसका शिर्शक है कोरोना विध्वनसक विशानु शक्ती। कोरोना ने आख नाक और मुह को अपना प्रवेश द्वार बनाया। हमने भी स्वच्छता के नियमों को पूर्ण रूप से अपनाया। कोरोना ने मायूसी का प्रसार किया। हमने भी द्रड निश्य से उसका साक्षात कार किया। कोरोना तुने मानव जाती को शिकार बनाया, पर डॉक्टर ने भी पूर्ण समर्पन से तुझे हराया। कोरोना तुने गती पर वीराम लगाया, परंतु हमने मानवता पर अटूट विश्वास दिखाया। कोरोना तुने जन जन पर कहर बरसाया, जन मानस के जीवन से खुशाली को दूर भगाया। कोरोना तुने आवा गमन को बाधित किया, मेल मिलाप का दस्तूर जीवन से गायप किया। कोरोना तुने विनाश का रास्ता अपनाया, हमने भी इश्वरिय सत्ता पर पूर्ण विश्वास दिखाया। कोरोना तुने जन जन में अलगाव को बढ़ाया, हमने भी अपने सुक्ष्म प्रयासों से जिंदगियों को बचाया। कोरोना तुने विश्व में सन्नाते को हर तरफ फैलाया, हमने भी प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाया। कोरोना तुने विध्वन्स का विक्राल स्वरूप अपनाया, हमने भी एक जुठ होकर तुझे हराने का मन बनाया। कोरोना तुने बे गुना मासुमों को निशाना बनाया, हमने भी अनुशासन में रहकर तेरा विस्तार गिराया। कोरोना तुने जनता की आजादी पर प्रतिबंध लगाया, मोदी जी ने भी लॉकडाउन द्वारा बचने का रास्ता सुझाया। कोरोना तुने महामारी का रूप अपनाया, हमने भी भारत को कोरोना मुक्त करने का बीडा उठाया। कोरोना तुने विश्व में मानव पीडा को बढ़ाया, हमें भी पुरातन संस्क्रती को छोड़ने का दुष परिणाम बताया। कोरोना तुने मृत्यू को अपना लक्ष बनाया, हमने भी एकांत को जीवन रक्षया का शेस्त्र बनाया। कोरोना तुने विश्विक महामारी बनकर हाहा कार मचाया, तब विश्व को भारती संस्क्रती का महत्व समझ आया। कोरोना तुने विध्वन्सक विश्वाणू शक्ती का रूप अपनाया, पर भारत ने भी एक जुटता और धिध्यरी को अपना मूल मंत्र बनाया। मेरा अंत में आप सभी से पुना हाँ जोड कर निवेदन है कि हमें अपनी मात्र भूमी की सेवा घर पर रह कर करनी है। इस 21 दिन के लॉकडाउन पीरियट को हमको पूर्ण तहर सफल बनाना है और कोरोना संक्रमन को रोकना है। स्टे होम, स्टे सेफ एंड सेव लाइपस। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।